नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। हम महाभारत के वो अभिमन्यु हैं जो बिना वापस आने की विद्या जाने चक्रव्यूह में उतर जाते हैं। हम रामायण के वो राम हैं जिनके फेंके हुए पत्थर पानी पे तैर जाते हैं। टेढ़ी नजर से कोई देखे हमें तो हम संगीन उठा लेते हैं, पर जब संकट नजर आए संसार पे तो हम वैक्सीन बना देते हैं। वसुधैव कुटुंबकम की संस्कृति वाले वैक्सीन पर लिख देते हैं सर्वे संतु निरामया, कि हे ऊपर वाले तू हम पर ही नहीं सब पर कर दया। हम जाबाज हैं, हिम्मत वाले हैं, आंधियों के से लड़ते हैं, तूफानों के पाले हैं, हम शांति का सवेरा हैं, बहुत बड़े दिल वाले हैं, पहचान जाओ हमें, हम इंडिया वाले हैं। जी हाँ, आज देश 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा है और इसी मौके पर हमने भी हमारे दर्शकों के लिए एक खास पेशकश हम लेकर आए हैं जिसका नाम है ए वतन तेरे लिए। हमने कवियों की एक ऐसी खूबसूरत महफिल सजाई है जिसमें कि उनके एक एक कवि की कविता सुनकर आप भी देश प्रेम में से सराबोर हो जाएंगे। जी हाँ, आज हम एक बहुत बढ़िया कार्यक्रम लेकर आए हैं जिसमें हम हमारे दर्शकों के साथ देश प्रेम की इन कविताओं का पाठ करेंगे। बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छे अच्छे कवि इस समय हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि मंच कवियों का है और इस कवियों के मंच पर मैं नहीं चाहता कि दर्शकों और कवियों के बीच में ज़्यादा देर रहूं, इसलिए सबसे पहले शुरुआत करने के लिए मैं आमंत्रित करता हूं हमारे साथ बैठे कमलकांत शर्मा जी को कि वो शुरुआत करें इस खूबसूरत महफिल की, शुरुआत करें इस खूबसूरत से मंच की अपनी कविताओं के साथ। कमलकांत शर्मा जी, स्वागत है आपका।
जी सर, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं और इसी तिरंगे की शान में मैं अपने उद्गार व्यक्त कर रहा हूं।
जी
यही तो आन है मेरी, यही पहचान है मेरी, थिरकती है मेरे होठों पे वो मुस्कान है
वाह।
क्या
हाय हाय।
मेरी।
बात है, क्या बात है,
वाह वाह वाह।
मैं हंसता हूँ, मैं गाता हूँ, मैं यूं ही मुस्कुराता हूँ, तिरंगा जान है मेरी, तिरंगा जान है मेरी।
वाह, वाह, क्या बात है
क्या बात है।
जी सर, और इसी तिरंगे की शान में आज हम इस महान लोकतंत्र के इस पावन पुनीत पर्व पर अपना ये कार्यक्रम आपके चैनल के माध्यम से। तन मन धन सब कुछ वारी है, तेरी शान में जां बलिहारी है, भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
वाह। आहा।
क्या बात है, वाह,
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
प्राणों से भी प्यारी है।
उन्नत में उत्तर में उन्नत हिमगिरी है, दक्षिण में सागर पग धोए, गंगा यमुना चंबल रावी में कल कल बहता है तोए।
आहा। आहा।
उत्तर में उन्नत हिमगिरी है, दक्षिण में सागर पग धोए, गंगा यमुना चंबल रावी में कल कल बहता है तोए। सरसों लहराए खेतों में महकी महकी फुलवारी है, भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी
क्या बात है।
प्यारी है, वाह
प्यारी है।
वाह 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 वाह।
वाह वाह।
ईद दिवाली लोहड़ी क्रिसमस, ईद दिवाली लोहड़ी क्रिसमस सब त्योहार मनाते हैं, मंदिर मस्जिद गिरजा गुरुद्वारा सब में शीश नवाते हैं।
आहा।
ईद दिवाली लोहड़ी क्रिसमस सब त्योहार मनाते हैं, मंदिर मस्जिद गिरजा गुरुद्वारा सब में शीश नवाते हैं।
जी।
पर पहले हिंदुस्तानी है, पर पहले हिंदुस्तानी है, फिर मजहब की बारी है।
हिंदुस्तानी है।
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
प्राणों से भी प्यारी है, वाह वाह, गजब।
वाह वाह वाह।
कुतुब ताज और लाल किले की, कुतुब ताज और लाल किले की है अपूर्व पहचान यहाँ। काशी में गूंजे महाआरती, मस्जिद में गूंजे अजान यहाँ। पर लोकतंत्र के मंदिर संसद की, पर लोकतंत्र के मंदिर संसद की पावनता मनोहारी है। भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
वाह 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 वाह।
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
प्राणों से भी प्यारी, वाह वाह
सकल विश्व ने भारत की, सकल विश्व ने भारत की क्षमता का लोहा माना है। चंदा मंगल तक पहुंच गए, अब उससे आगे जाना है।
वाह।
सकल विश्व ने भारत की क्षमता का लोहा माना है। चंदा मंगल तक पहुंच गए, अब उससे आगे जाना है। विश्वगुरु पहले भी थे हम, विश्वगुरु पहले भी थे हम, हम अब अब फिर से तैयारी है।
आहा।
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
प्राणों से भी प्यारी है।
वाह।
और नीले गगन गगन में ध्वज तिरंगा, नील गगन में ध्वज तिरंगा शान से जब लहराता है, हर भारतवासी का सीना गौरव से तन जाता है।
वाह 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 वाह।
नील गगन में ध्वज तिरंगा शान से जब लहराता है, हर भारतवासी का सीना गौरव से तन जाता है।
बहुत बढ़िया।
जय हिंद उद्घोष से गुंजित, जय हिंद उद्घोष से गुंजित कश्मीर से कन्याकुमारी है।
आहा।
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी प्यारी है।
प्राणों से भी प्यारी।
और अब अंत में कि आओ सब मिलकर इस माटी के, आओ सब मिल इस माटी के कण कण को दमकाए हम।
जी
हर गांव गली उपवन बागीचे को फिर से महकाए हम।
क्या बात है। जिंदाबाद।
क्या बात है,
आओ सब मिल इस माटी के कण कण को दमकाए हम। हर गांव गली उपवन बागीचे को फिर से महकाए हम।
क्या बात है।
स्वच्छ रखेंगे इस गुलशन को, स्वच्छ रखेंगे इस गुलशन को, ये सौगंध हमारी है। भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों से भी
प्राणों से भी प्यारी
क्या
प्यारी है।
है, वाह
बात है, बहुत बढ़िया कमल जी।
भारत माँ की माटी हमको तो प्राणों
की माटी हमको तो
प्राणों
से भी
प्राणों से भी प्यारी
से भी
प्यारी है।
है।
जय हिंद।
क्या बात है, क्या बात है कमलकांत जी, बहुत बढ़िया।
क्या बात।
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। जहां एक हाथ में गीता और दूसरे में कुरान है, जहां एक तरफ मंदिर की घंटियां और दूसरी तरफ उज-, अजान है, जी हाँ, वही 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 मेरा हिंदुस्तान है। बहुत अच्छी बात कमलकांत जी आपने कही। और अब सीधे सीधे आ जाते हैं, जी हाँ, जय जवान की जय किसान के इस हिंदुस्तान में अब हम आमंत्रित कर रहे हैं इस मंच पर एक बिल्कुल पूरी ऊर्जा के साथ हमारे साथ यहाँ बैठे हुए कवि हेमंत कुमावत को, जो कि आपसे रूबरू होंगे। कवि हेमंत कुमावत, समर्पित है आपको ये मंच जी, प्र-, प्रारंभ कीजिए।
वंदे मातरम, जय माँ भारती। आइए बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर आप सभी देशवासियों को न्यूज इंडिया चैनल के माध्यम से बधाई एवं शुभकामना प्रेषित करता हूं और माँ भारती की आरती में अपने शब्द, शब्द पुष्प अर्पित करता हूं
क्या बात है, स्वागत है हेमंत भाई।
स्वागत है।
कि जन गण और मन एकता के पैरोकार देश के अखंड संविधान को प्रणाम है और त्याग शांति हरियाली सुखद प्रतीक वाले तिरंगे की आन बान शान को प्रणाम है।
हाँ
और शेखर भगत गुरु नेताजी सुभाष चंद्र खुदीराम अशफाक खान को प्रणाम है।
हाँ
और गोरों को खदेड़ने को भीषण समर किया झांसी वाली रानी की कृपाण को प्रणाम है।
वाह,
झांसी वाली रानी की
क्या बात है,
जिंदाबाद।
कृपाण को प्रणाम है। कि इंकलाब का सैलाब आया जब बेहिसाब वीरानों का हौसला तूफानी धन्य हो गया। और आजादी के हवन में प्राणों की दी आहुति या फांसी के फंदे पे देह दानी धन्य हो गया। वो अस्थियां बहाई गई सिंह सरदार की तो अस्थियां बहाई गई सिंह सरदार की तो सतलुज सरिता का पानी धन्य हो गया।
ओ मात भारती के लाल भगत का बलिदान देख देख सारा हिंदुस्तान धन्य हो गया,
क्या बात है,
क्या बात
देख देख
वाह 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 वाह
क्या बात है,
सारा हिंदुस्तान धन्य हो गया।
वाह वाह वाह।
और आइए गणतंत्र दिवस पर हम एक संकल्प लेते हैं कि एकता अखंडता का दिया जलता ही रहे और देश प्रेम घी की बाती होनी चाहिए। वो संस्कार धानी की जवानी कभी बूढ़ी ना हो, नई पीढ़ी सभ्यता की थाती होनी
हम्म।
क्या
चाहिए।
आए है
वाह।
वो हर विपदा से जंग मिल के लड़ेंगे संग, हर विपदा से जंग मिल के लड़ेंगे संग, आभायुत कल की प्रभाती होनी चाहिए।
बात है, क्या बात है।
हाँ हाँ।
वो सारा विश्व मानता था भारत को विश्व गुरु, भारत की फिर वो ही ख्याति होनी चाहिए,
क्या बात है, क्या बात।
जिंदाबाद।
भारत की फिर वो ही ख्याति होनी चाहिए। और क्यों है भारत महान, चार पंक्ति रखता हूं
आहा
जी,
कि जब भी कोई विपदा आई सकल विश्व का ध्यान रखा,
हम्म।
वाह।
जब भी कोई विपदा आई सकल विश्व का ध्यान रखा, और सत्य सनातन के प्रहरी ने मानवता का भान रखा, और सर्वे संतु निरामया का दुनिया को संदेश दिया, सर्वे संतु निरामया का दुनिया को संदेश दिया।
क्या बात है,
इसी सोच ने सबसे ऊपर अपना हिंदुस्तान रखा,
आए
क्या बात है,
इसी
है
क्या बात
क्या बात है, क्या बात है,
सोच ने सबसे ऊपर अपना हिंदुस्तान रखा।
जिंदाबाद।
और क्या संकल्प लेते हैं कि मात भारती की आरती में सभी शामिल हो, वतन से सभी को ही प्रीति होनी चाहिए। उत्तर से दक्षिण में, पूरब से पश्चिम में राम जी के राज जैसी रीति होनी चाहिए,
क्या बात है।
आए है
राम जी के राज जैसी रीति होनी चाहिए। और दुर्योधन, शिशुपाल, रावण वे कंस जैसे पापियों की टोलियों में भीति होनी चाहिए। हो ना पाए षड्यंत्र बने ऐसा गणतंत्र, शुद्ध और स्वच्छ राजनीति होनी चाहिए,
क्या बात है
क्या बात है,
शुद्ध और स्वच्छ राजनीति
जिंदाबाद।
वाह,
होनी चाहिए। तब नई पीढ़ी को संदेश देते चार पंक्तियां रखता हूं कि जमूरे नाच ना छोड़े तनिक नटके इशारों पर,
हम्म।
क्या
आए है
जमूरे नाच ना छोड़े तनिक नटके इशारों
बात है,
के इशारों पर।
पर, धतूरे ना पनपने दो स्वर्ण कुंदन पिटारों पर। और हकीकत से रहे वाकिफ हमारी नव युवा पीढ़ी, हकीकत से रहे वाकिफ हमारी नव युवा पीढ़ी, हिंद के स्वप्न हो पूरे चलो बेशक अंगारों पर, हिंद
आहा आए है
क्या बात है, क्या बात।
के स्वप्न हो पूरे चलो बेशक अंगारों पर।
जिंदाबाद।
वाह।
और आइए उस तिरंगे की छवि आपके मानसिक पटल पर रखता हूं जिस तिरंगे के लिए हमारे देश का सैनिक अपना सर्वस्व नौछावर
क्या बात है जी,
क्या बात
कर देता है।
बिल्कुल,
बताना चाहता हूं कि ये प्रकृति, ये धरा, ये आकाश किस तरह मां भारती की आरती में लीन हो जाते हैं। और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय यदि आप किसी हरियाली पार्क में खड़े होंगे तो प्रकृति जो नजारा बनाती है वो आपके मानसिक पटल पर रखकर तिरंगे का चित्र उकेरता हूं कि उगते हुए छिपते दिवाकर की किरणों से गगन में केसरी चरित्र बन जाता है।
क्या बात है।
और गगन के नीचे वाला भाग यदि देखोगे तो मध्यम में धवल पवित्र बन जाता है।
आए है
ओ वसुधा पे हरियाला ऐसा लगता है मानो, धरती पे हरियाला ऐसा लगता है मानो, खुशहाली वाला हरा इत्र बन जाता है। वो प्रकृति भी मात भारती की करे आरती, प्रकृति भी रोज सुबह शाम करे आरती, तो क्षितिज में तिरंगे का चित्र बन जाता
क्या
क्या बात है
है, क्षितिज
बात है, क्या बात है,
वाह वाह
में
वाह वाह हेमंत।
वाह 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 वाह।
तिरंगे का चित्र।
जाता है। और हमारे देश का सैनिक जब शहीद होता है और मात्र सत्रह दिन बाद उनकी शादी होने वाली होती है और तिरंगे में लिपट कर जब उनका शव आता है तो क्या मार्मिक पंक्तियां बनती हैं कि मातृभूमि का मुरीद देश पे हुआ शहीद, देशभक्ति की अलख में जगा गया, और दुनिया से मोह टाल बाकी फर्ज भूल भाल, माटी वाला फर्ज वह मन से निभा गया।
जी। जी।
और कुछ दिन बाद जहां बजनी थी शहनाई, कुछ दिन बाद जहां बजनी थी शहनाई, मातम के सुर वहां छा गया। वो साफा शेरवानी राहत तक ते ही रहे और तिरंगे में लिपट के वीर घर आ गया,
वाह
हाय हाय
तिरंगे में लिपट के वीर
वाह।
क्या हो।
घर आ गया। तब कहना चाहता हूं कि मोहब्बत का नया पैगाम तुम सबको पढ़ा देना,
हम्म।
जी।
मोहब्बत का नया पैगाम तुम सबको पढ़ा देना, बिलखते आंसुओं का हौसला कुछ यूं बढ़ा देना। और अगर है शौक तुमको प्रेमिका को फूल देने का, अगर है शौक तुमको प्रेमिका को फूल देने का, उसे लेकर शहीदों की समाधि पर चढ़ा देना,
क्या बात है,
क्या बात है, क्या
उसे लेकर
वाह वाह वाह
बात है, क्या
शहीदों की
वाह यार।
बात है, वाह, जिंदाबाद।
समाधि पर चढ़ा देना, उसे लेकर शहीदों की समाधि पर चढ़ा देना। और अंत में अपनी एक रचना महानायिका अठारह सौ सत्तावन क्रांति की महानायिका लक्ष्मीबाई को समर्पित एक रचना रखता हूं और अपनी वाणी को विराम देता हूं।
जी। स्वागत स्वागत स्वागत।
क्या परिस्थितियां थी उस समय कि जंजीर गुलामी की जकड़ी विश्वेल चतुर्दिक फैली थी, जंजीर गुलामी की जकड़ी विश्वेल चतुर्दिक फैली थी, अंग्रेजों की करतूतों से भारत की शुचिता मैली थी। तब एक एक कर गौरों ने यूं राज हड़पना शुरू किया, झांसी पर दुख के अंबुद ने घनघोर उमड़ना शुरू किया। तब झांसी की चिंगारी ने, तब झांसी की चिंगारी ने गौरों को धूल चटाई थी। वो साधारण सी नार नहीं रणचंडी लक्ष्मीबाई थी, वो
वाह
क्या बात है, वाह
साधारण सी नार नहीं
वाह वाह वाह
वाह।
रणचंडी लक्ष्मीबाई थी। कि हाय पर सवार मर्दानी ने कर में कृपाण को साध लिया, भीषण निनाद गर्जी रानी निज पुत्र पीठ पे बांध लिया। वो रुकी नहीं, वो झुकी नहीं, अरिमर्दन करती जाती थी, सिर काट काट अंग्रेजों के हुंकारे भरती जाती थी। वो नव तुरंग पर बड़ी चढ़ी यूं लड़ी की जो भीषण ज्वाला, पर कर पाया ना अश्व पार रस्ते में आया एक नाला। तब घायल मणिकर्णिका पर, तब घायल मणिकर्णिका पर धोखे से अरण्य वार किया, मिल गई वीरगत रानी को माटी का कर्ज उतार दिया, मिल
वाह
क्या बात है,
गई वीरगत
वाह वाह
क्या बात है, क्या बात है, क्या
रानी को माटी
वाह
बात है,
का कर्ज उतार दिया।
वाह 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 वाह
बहुत बढ़िया।
और अंतिम पंक्तियां रखता हूं इस, इस कविता की कि रानी तो चली गई लेकिन एक प्रश्न बाद में जिंदा था, रानी तो चली गई लेकिन एक प्रश्न बाद में जिंदा था, ग्वालियर नरेश कुकृत्यों पर यह सकल हिंद शर्मिंदा था। उस समय अगर कुछ रजवाड़े रानी का साथ निभा जाते, उस समय अगर कुछ रजवाड़े रानी का साथ निभा जाते, सन सत्तावन में ही हम सब आजादी का सुख पा जाते।
क्या बात है,
क्या बात है, वाह।
और अंतिम दो पंक्तियां कड़वी हो सकती हैं, लेकिन कवि का काम क्या होता है कि खुददारी की स्याही की जो कलम हाथ में पकड़ी है, वो सच लिखने से डर जाए तो कलम नहीं बस लकड़ी है।
जिंदाबाद। बेशक बेशक।
तब कहना चाहता हूं कि रानी तो चली गई लेकिन एक प्रश्न बाद में जिंदा था, ग्वालियर नरेश कुकृत्यों पर यह सकल हिंद शर्मिंदा था।
है है।
उस समय अगर कुछ रजवाड़े रानी का साथ निभा जाते, सन सत्तावन में ही हम सब आजादी का सुख पा जाते। और गौरव पर मिलती विजय मगर, गौरव पर मिलती विजय मगर कुछ अपनों से ही हार गई, गौरव पर मिलती विजय मगर कुछ अपनों से ही हार गई, कुछ अपनों की ही गद्दारी लक्ष्मीबाई को मार गई, कुछ
मार गई। वाह वाह
क्या बात है,
अपनों की ही
वाह वाह
क्या बात है, क्या
गद्दारी
वाह हेमंत।
बात है।
लक्ष्मीबाई को मार गई। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया हेमंत जी। और क्योंकि बहुत बढ़िया कविताएं चल रही है, बहुत बढ़िया मंच चल रहा है, बहुत बढ़िया महफिल चल रही है, परंतु इस समय हमारे इस कार्यक्रम में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होंगे, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए NewsIndia. तो गणतंत्र दिवस मना रहे हैं हम, ये जो आज़ादी की सांस हम ले रहे हैं, ये जो जश्न हम मना रहे हैं, ये असल में उन लोगों का है जो शहीद हो गए, लेकिन अभी, अभी इस समय पर हमें सलाम करना चाहिए उन जवानों का जो कि विषम परिस्थितियों में रहकर हमारी सीमाओं की रक्षा करते हैं, जो कि कुछ भाव लेकर यहाँ से अपने घर से जाते हैं और जाकर रक्षा करते हैं हम सब लोग की, हमारी मातृभूमि की, हमारी भारत भूमि की वंदे मातरम कहते हुए वो बड़ी-बड़ी चोटियों पर चढ़ जाते हैं और कहते हैं कि ना मुझे नाम चाहिए, ना मुझे धन चाहिए, ना मुझे नाम चाहिए, ना मुझे धन चाहिए, मुझे मेरे देश में चैनो अमन चाहिए, जब तक जिंदा हूं मातृभूमि की रक्षा करूं और जब मैं मरूं तो मुझ पर तिरंगा कफन चाहिए। जी हाँ, इसी प्रकार के जो जवान हैं, ये जो जवान हैं, इन्हीं जवानों के पीछे, इन्हीं जवानों के कारण हम आज ये जश्न मना रहे हैं। चलिए कवि सम्मेलन को आगे बढ़ाते हैं और आमंत्रित करते हैं, जी हाँ, लोकेश कुमार सिंह साहिल। जी हाँ, साहिल, बिल्कुल सही कहा है कि कहा, सुना है, सुना है समंदर को बहुत गुमान आया है, ले चलो कश्ती उधर जिधर तूफान आया है। तो इस साहिल पर खड़े होकर हम इंतजार कर रहे हैं। लोकेश कुमार सिंह जी, आइए और प्रारंभ कीजिए अपना कविता पाठ।
बहुत शुक्रिया सुनील। सबसे पहले तो मैं बधाई देता हूँ मेरे पहले के दोनों रचनाकारों को, विशेषकर हेमंत कुमावत ने बहुत अच्छा पढ़ा, बधाई हेमंत। कमलकांत ने बहुत अच्छा पढ़ा और सुनील ने जो भूमिका और जो वातावरण मुझे दिया है, मैं अपनी बात को वहीं से शुरू करता हूँ।
जी।
शहादत की बात सुनील ने की अभी। दोस्तों, आज भी हम देखते हैं कि बहत्तर तिहत्तर साल बाद भी हमारे यहाँ अलग-अलग जगहों पर सैनिक शहीद होते हैं। कुछ शत्रुओं की वजह से हो रहे हैं, कुछ घर के लोगों की वजह से हो रहे हैं। मैं अपने काव्य पाठ की शुरुआत इन्हीं चार पंक्तियों से करना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि कैसे कहूँ बधाई है 26 जनवरी,
हाय हाय।
कैसे कहूँ बधाई है 26 जनवरी, खूह में नहा के आई है 26 जनवरी।
वाह वाह, क्या बात है।
कातिल ही रो रहे हैं शहीदों की लाश पर,
वाह वाह वाह।
ये तो बड़ी ढिटाई है 26 जनवरी।
छब्बीस जन है है।
अब एक गज़ल का मतलब और कुछ शेर सुनिए दोस्तों।
जी।
26 जनवरी पे हमारा संविधान हमें क्या कहता है, इस देश को हमें कैसा बनाना है, वहाँ से अपनी बात रखता हूँ कि जो हर एक गुल का निगहबान नहीं हो सकता। हमारा संविधान हमें क्या कहता है?
जी।
जो हर एक गुल का निगहबान नहीं हो सकता, ऐसा इस मुल्क का सुल्तान नहीं हो सकता।
वाह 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 वाह।
जो हर एक गुल का निगहबान नहीं हो सकता, ऐसा इस मुल्क का सुल्तान नहीं हो सकता। वो जिनको आती है समझ सिर्फ ज़बां दहशत की, जिनको आती है समझ सिर्फ ज़बां दहशत की, वो कोई साहिब कुरान नहीं हो
नहीं हो सकता।
हो सकता।
वाह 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 वाह।
सकता। जिनको आती है समझ सिर्फ ज़बां दहशत की, वो कोई साहिब कुरान नहीं हो सकता। बतौर खास एक शेर सुनिए
जी, स्वागत है।
स्वागत।
कि जिनको माटी से तिरंगे से कोई प्यार नहीं, जिनको माटी से तिरंगे से कोई प्यार नहीं, वो कोई आदमी शैतान नहीं हो सकता।
वाह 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 वाह। वाह वाह वाह।
और एक शेर सुनिए दोस्तों कि जिनको आता है समंदर में कुलाचे भरना,
वाह वाह,
जिनको आता है समंदर में कुलाचे भरना, उनके सर पे तो कभी आसमां नहीं हो सकता।
क्या बात है, क्या बात है।
और आखिरी शेर इस गजल का
स्वागत।
कि तुझको अजदाद की पगड़ी का नहीं कोई ख्याल।
हाय हाय हाय।
अजदाद कहते हैं पूर्वजों को।
जी।
हमारा देश क्या कह रहा है? जिन शहीदों ने इस देश की आज़ादी के लिए कुर्बानी दी, इस संविधान को यहाँ तक लाने के लिए कुर्बानी दी,
तुमको।
जी,
वो सारे लोग क्या कह रहे हैं कि तुझको अजदाद की पगड़ी का नहीं कोई ख्याल, तू मेरे खून की पहचान नहीं हो सकता।
हो सकता।
बहुत शुक्रिया दोस्तों। चलिए मित्रों का आग्रह है, एक गज़ल और सुन लीजिए।
जी।
देखिए देश की जो दशा है, अगर कभी जैसा कि हेमंत ने कहा कभी उस पर टिप्पणी ना करे तो वो बड़ी अनुचित सी बात होती है। लेकिन ये बात भी सही है दोस्तों कि कविता गाली गलौज का नाम नहीं है, कविता नारेबाजी का नाम नहीं है, और वक्तव्य और कविता में कुछ अंतर हुआ करता है।
जी।
बेशक बेशक।
सुनिए, जो लोग इसमें संविधान को ढूंढना चाहें, भारत को ढूंढना चाहें, हिंदुस्तान को ढूंढना चाहें, इस 134-35 करोड़ के मुल्क में हमारा संविधान करता क्या है दरअसल, जिस संविधान के दिवस पर हम सब लोग बैठे हैं यहाँ पर, वहाँ से एक मतलब उठाता हूँ।
जी।
संविधान ने किया क्या है
क्या बात
कि उसकी नज़र ने खेल का नक्शा बदल दिया।
वाह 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 वाह।
क्या बात है।
किसकी नज़र ने? संविधान की नज़र ने।
उसकी नज़र
उसकी नज़र ने खेल का नक्शा बदल दिया,
है है।
जिसको भी उसने गौर से देखा बदल दिया। और इमदाद का ये ढंग निराला है देखिए। इमदाद कहते हैं मदद करने को, सहयोग करने को।
जी।
देखिए व्यंग्य में अपनी बात को कैसे कहा जा सकता है कि इमदाद का ये ढंग निराला है देखिए, आलम पनाह ने मेरा कासा बदल दिया।
स्वागत। क्या बात है।
वाह।
कासा कहते हैं भिक्षा पात्र को।
वाह।
भिक्षा बात कटोरा।
इमदाद का ये ढंग निराला है देखिए, आलम पनाह ने मेरा कासा बदल दिया।
सा बदल दिया। गजब, वाह।
ओ कल तक शुमार था जो गुलामों की भीड़ में, कल तक शुमार था जो गुलामों की भीड़ में, उसने तो एक रात में शिजरा बदल दिया।
वाह। क्या बात है।
क्या बात है, क्या बात।
शिजरा कहते हैं वंशावली को। हिंदुस्तान ने वो काम करके दिखाया है दोस्तों जो पूरी दुनिया में कोई देश नहीं कर सका।
जी।
कल तक शुमार था जो गुलामों की भीड़ में, उसने तो एक रात में शिजरा बदल दिया। भारत ने दुनिया को जो तेवर दिया है वो तेवर सुनिए इस शेर में
जी।
कि जब उसने अपनी नज्म का उनवान लिया बदल,
आहा।
जब उसने अपनी नज्म का उनवान लिया बदल, हमने भी अपने गीत का मुखड़ा बदल दिया।
क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह।
बदल दिया। आय हाय हाय हाय।
जब उसने अपनी नज्म का उनवान लिया बदल, हमने भी अपने गीत का मुखड़ा
हमने भी अपने गीत का मुखड़ा बदल
बदल दिया।
बदल दिया।
दिया। क्या बात है, वाह
आय हाय हाय।
किरदार बेलगाम जो होने लगे तो फिर, देखिए देशभक्ति यूं भी ट्रीट हो सकती है।
जी,
किरदार बेलगाम जो होने लगे तो फिर,
आय हाय।
हमने भी तंग आके ये किस्सा बदल दिया।
बदल दिया। वाह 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 वाह, जिंदाबाद।
क्या बात है,
किरदार बेलगाम जो होने लगे तो फिर, हमने भी तंग आके ये किस्सा बदल दिया। और एक बहुत खास शेर इस गजल का
जी,
स्वागत।
कि घर से चला तो सामने मंजिल खड़ी मिली, घर से चला तो सामने मंजिल खड़ी मिली, किसने मेरे नसीब का लिखा बदल
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है सर,
बदल दिया। आय हाय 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 हाय।
घर से चला तो सामने मंजिल खड़ी मिली, किसने मेरे नसीब का लिखा बदल दी। बहुत शुक्रिया दोस्तों।
जिंदाबाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे साहिल के किनारे से उठकर आप आ रहे हो, ठंडी ठंडी हवाओं के झोंके आपने महसूस किए हो, बहुत शांत वातावरण से लौटकर आप आ रहे हो। जी हाँ, बिल्कुल सही आपने कहा, बिल्कुल बहुत अच्छी, अ, गज़ल आपने पेश की। जी हाँ, बात हम करते हैं जवानों की, जो कि बात चल रही थी कि आप सोचिए कौन से हाड़ मांस से बने हैं कि जिस वातावरण में मांसपेशियां गल जाती है वहां पर माइनस थर्टी डिग्री में वो लोग खड़े रहते हैं, जहां पर बावन डिग्री सेल्सियस के बाद में झुलसने लगते हैं, उस राजस्थान की सीमाओं पर वो धूप में हमारे लिए पहरा दे रहे होते हैं। खाली ये काम, अ, जय जवान और जय किसान का मतलब खाली उन जवानों और किसानों के लिए ही नहीं है, असल में जो हमारे देश के जवान हैं, जो हमारे देश की युवा पीढ़ी है, उस युवा पीढ़ी को भी संभलना चाहिए, उस युवा पीढ़ी को भी इसी दिशा में कदम रखना चाहिए। बहुत हो चुका फेसबुक और इन सब पे बात, आइए हमें दिल पे अलग जल-, जलानी होगी, हमें थोड़ा सा देशभक्ति की तरफ जाना होगा, देश प्रेम को अपनाना होगा, जो कि हमारे आज के युवा कहते हैं। परंतु क्योंकि युवा थोड़ा सा भटक रहा है, उन्हीं युवाओं के लिए सिर्फ एक ये बात कि क्यों मरते हो, कि क्यों मरते हो बेवफा सनम के लिए, दो गज जमीन ना मिलेगी दफन के लिए।
मरना है तो मर जाओ अपने वतन के लिए, हसीना भी दुपट्टा उतार देगी कफन के लिए। जी हाँ, बिल्कुल, और यही बात है, हम अपने तिरंगे को सलाम करते हैं। अब हम आते हैं सीधे हिंदी कवि सम्मेलनों की धरोहर, कवि कमल मनोहर। जी हाँ कमल जी, आपने जो NewsIndia पर एक परंपरा चलाई है कि हर त्योहार पर, हर किसी जश्न के माहौल में जो कवि सम्मेलनों का आप आयोजन करते हैं वो वाकई ता-, काबिले तारीफ है, और उसी के लिए सबसे पहले तो हम आपको धन्यवाद देते हैं और आमंत्रित करते हैं मंच पर। मंच आपका है।
धन्यवाद। NewsIndia के सारे दर्शकों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। हमेशा NewsIndia नया लाता है, अद्भुत लाता है और ऐसा लाता है जो सृजनात्मक हो। साहिल साहब का जो वैचारिक उद्बोधन था कविता में, आइए उसके आगे मस्ती की ओर चलते हैं, प्यार की ओर चलते हैं। गणतंत्र क्या है? कोई है हिंदू या कोई मुसलमान है, कोई है हिंदू या साहिल साहब, कोई मुसलमान है, किसी को गीता प्यारी है, किसी को कुरान है, पर देश न तो शरीयत से चलता न मनुस्मृति से।
जी।
वाह,
देश न तो शरीयत से चलेगा न मनुस्मृति से। देश का पवित्र ग्रंथ देश का संविधान है,
शाबाश।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
देश का पवित्र ग्रंथ देश का संविधान है। और जो लोग वर्ग संघर्ष की बात करते हैं, ऊंच नीच की बात करते हैं, उनको मैं जवाब देना चाहता हूं इन चार पंक्तियों से। आइए रामायण से लेकर के गणतंत्र तक चलते हैं और क्या व्यवस्था रही वो देखना कि मेरे लोकतंत्र का, मेरे लोकतंत्र की, भारत के लोकतंत्र की अजीब पहचान है।
जी। जी,
भारत के लोकतंत्र की अजीब पहचान है, सबको साथ लेकर के चलने का इसमें बखान है। अरे आपस की समरसता की इससे बड़ी उदाहरण क्या होगा। वाल्मीकि ने रामायण लिखी और बाबा ने लिखा संविधान है, मेरे बाबा
वाह।
क्या बात है, क्या बात है, वाह,
ने लिखा संविधान है। साहिल साहब कह रहे थे कि शहीद लिपटी हुई आती है, बेशक आती है, लेकिन कुछ बदला है। आज शहीद की लाश तो आ रही है लेकिन सरस से आती है। चार पंक्तियां कहना चाहता हूं कि कुछ फूल मुरझाए हैं साहिल साहब, कुछ फूल मुरझाए हैं, खाली गमला नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
कुछ फूल मुरझाए हैं, खाली गमला नहीं हुआ है। और कमजोर मेरी सेना का अमला नहीं हुआ है। और अच्छे दिनों की बात सब इतनी सी है साहिल, अच्छे दिनों की बात सिर्फ इतनी सी है साहिल, विगत कई वर्षों से इस देश पे भारी हमला नहीं हुआ है, इस देश के अंदर
हम्म।
क्या बात है
कोई हमला नहीं हुआ है। ये हमारा प्यार, हम वहां भी पॉजिटिविटी ढूंढते हैं, हम उससे आगे चल करके बढ़ते हैं।
जी।
चार पंक्तियां कहना चाहता हूं। लोग चाहते हैं मेरे से कि मैं वर्तमान हालातों पर कुछ कहूं, तो एक बात कहना चाहता हूं, हर तरह की बात, सब लोग पक्ष में भी हो सकते हैं, विपक्ष में भी हो सकते हैं, लेकिन जो मैं देख रहा हूं, अभी हम आ रहे थे रास्ते में, तो कल 26 जनवरी है। हमेशा 26 जनवरी की गणतंत्र दिवस की परेड अपने मायने रखती थी, लेकिन इस बार एक परेड राजपथ पर होगी और एक परेड ग्रामपथ पर होगी।
वाह।
ग्रामपथ की परेड को जब हमने देखा तब चार पंक्तियां नजर आई, दोनों बातें।
जी।
लोग पहले राजी होते हैं, अपने एक फायदा है NewsIndia में, यहाँ सब राजी रहते हैं, सारी विचारधाराओं के, सारे धर्म के। अपना काम भी यही है कि नया दो, वो आपको कहीं नहीं मिलेगा जो मैं याद दे रहा हूं, नया लेना। चार चीज कि हमें आजकल कुछ नए से फैक्टर दिख रहे थे,
क्या बात है,
हमें आजकल कुछ नए से फैक्टर दिख रहे थे, विचारधारा के कमल जी कुछ नए सेक्टर दिख रहे थे, हमें आजकल कुछ नए फैक्टर दिख रहे थे, विचारधारा के कमल जी नए सेक्टर दिख रहे थे।
जी।
आज सड़क पर देखा एक अजीब सा नजारा कमल, आज सड़क पर देखा एक अजीब सा नजारा कमल, पांच फॉर्चून के पीछे दो ट्रैक्टर दिख रहे थे
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, वाह।
और इन्होंने कहा कि ऐसा मेरे मुल्क का सुल्तान नहीं हो सकता। सुल्तान कहाँ है? खत्म, सुल्तान रजवाड़े सब खत्म। बाबा साहब आ गए, क्या कहते हैं? चार पंक्तियां, आप भी राजी होना, आनंद आएगा। गणतंत्र दिवस का मतलब मस्ती।
जी।
अब आपके सामने जो आ रहा है वो सारे लजीज व्यंजन है कि हमने तो लोकतंत्र का दुलार चुना है, हमने तो लोकतंत्र का दुलार चुना है, सुना है एकता का कोई प्यार चुना है। सुल्तान राजा बादशाहों से तंग आ चुके थे, जनता ने अब के तो चौकीदार चुना है।
अच्छा, क्या
क्या बात है, क्या बात है, वाह।
लेकिन चार पंक्तियां कहना चाहता हूं, जब चौकीदार के जो ये छोटे वाले चौकीदार गड़बड़ करते हैं ना, तब समझ में नहीं आती। अपने NewsIndia का मतलब है एक समरसता रखते हुए, हम किसी के एजेंडे से सेट नहीं हो, बल्कि आप लोग जो चाहें वो एजेंडा हमारा हो। तब कहना चाहूंगा कि कुछ लोग थे जो दुख दर्द बांट रहे हैं, कुछ लोग थे जो दुख दर्द बांट रहे हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो कमियों को छांट रहे हैं।
जी।
जी।
जब हमें समझाना था किसानों को कानून, जब जिन्हें समझाना था किसानों को कानून, वो सब काम छोड़ के रसीदें काट रहे हैं, वो सब काम छोड़ के रसीदें काट रहे हैं।
क्या बात है, क्या बात है।
ये व्यवस्थाएं हैं सब, लेकिन फिर भी हमारा भारतंत्र बड़ा है। मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारा कहां से चले हम कहां तक पहुंचे। जब ब्राजील में हम वैक्सीन देते हैं और वो लिखता है, भगवान बजरंग बली का चित्र बना करके ये लिखता है और वो कहता है, तब हमारा भारत कितना बदला है।
जी।
पॉजिटिव हमें रहना होगा, कोरोना पॉजिटिव नहीं, जो विचारों से पॉजिटिव, जिनके विचार पॉजिटिव रहेंगे उनका कोरोना नेगेटिव रहेगा। तब कहना चाहता हूं कि हम भी जिस डाली पे बैठे उसे छांग रहे होते, हम भी जिस डाली पे बैठे उसे छांग रहे होते और पड़ोसी की खूंटी पे कपड़े टांग रहे होते।
वाह। रहे होते।
ये नए दौर का भारत है जो विश्व का इलाज कर रहा है।
क्या बात है।
ये नए दौर का भारत है जो विश्व का इलाज कर रहा है, वरना हम भी कटोरा लेके भीख मांग रहे होते, वरना हम भी कटोरा लेके भीख मांग रहे होते।
वाह वाह।
और चलते चलते एक नई रचना देता हूं, बिल्कुल नई, ताजा,
हाँ कमल।
जी।
जिसका पता नहीं मेरे को पूरी होगी कि नहीं होगी, अभी बैठे बैठे लिखी है कि आज के कार्यक्रम का शीर्ष है ए वतन तेरे लिए।
जी।
सुनील भाई, ये आजकल के लोग ऐसे नहीं है, ए वतन तेरे लिए नहीं, आजकल वो पूछते हैं क्या बना मेरे लिए, ये बता।
जी। क्या बात है, वाह।
ये कह रहे थे झांसी की रानी, भगत सिंह, क्यों बने भगत सिंह झांसी की रानी? झांसी की रानी और सिंधिया का आपने उदाहरण दिया, कहाँ है झांसी की रानी?
जी।
झांसी की रानी आप जब देखेंगे तो हम कल्पना करते हैं तो महाराणा प्रताप और रानी का चित्र आता है। महाराणा प्रताप के हाथ में हाला है, भाला लिए हुए हैं, और झांसी की रानी के बच्चा है। रानी मर गई, घोड़ा मर गया, वो बच्चा कहाँ गया? बच्चा जिंदा रहा सुनील सर, अकेला।
जी।
उस बच्चे के वंशज जो थे, आज भी पुणे के अंदर एक केवल सेकंड ग्रेड का कोई कनिष्ठ बाबू है सर। और जिन सिंधियाओं के बारे में आप कह रहे हो सर, आज भी राज उन्हीं के पास है, चाहे दल कोई भी हो। क्यों बने झांसी की रानी? सिंधिया क्यों नहीं बनेंगे फिर वो? भगत सिंह के वंशज कहाँ है सर? सुभाष के वंशज कहाँ है? लेकिन जिन्होंने देश को बेचा आज उनके वंशज कहाँ हैं? तब कहना चाहता हूं क्यों नहीं होता ये सब कि अपना स्वार्थ मन में रखता है।
जी।
आज का आदमी क्या चाहता है सर? सब कुछ चाहता है, अपना स्वार्थ मन में रखता है साहिल साहब, दृष्टि में जगत नहीं रखता। अपना स्वार्थ की सोचता है, दृष्टि में जगत नहीं रखता, और अपने खून में खोलता हुआ रगत नहीं रखता।
जी।
अपने बच्चों के नाम टिल्लू पिल्लू चिल्लू तक रख लेते हैं, अपने बच्चों के नाम टिल्लू पिल्लू चिल्लू तक रख लेते हैं। कोई बाप अपने बेटे का नाम भगत नहीं रखता, कोई बाप अपने बेटे का नाम भगत नहीं रखता।
क्या बात क्या बात।
जब यह व्यवस्था आती है तब जाकर के हमें आती है। लेकिन अंतिम चार पंक्तियों से NewsIndia हम कैसे हैं, दुनिया चाहे जैसी हो, लेकिन मुझे अपने राजस्थान पे गर्व है।
जी।
मेरा राजस्थान विपरीत विचारधाराओं में खड़ा रहता है। एक विचार आता है कृषि कानून को लेकर के, तब एक बात है केवल जब नहीं चाह रहे थे, लेकिन एक व्यक्तिवाद हावी होने के कारण नहीं कर पाते।
जी।
लेकिन जब राजस्थान के अंदर भी एक प्रकरण आता है, जब भी एक प्रकरण आया सरपंचों के खाते पीडी अकाउंट में जा रहे थे, लेकिन हमारा मुख्यमंत्री अपने फैसले को जब लगता है कि सरपंचों को तकलीफ है, तो उस फैसले से वापस आकर के आज ही मुख्यमंत्री पीडी अकाउंट को वापस सरपंचों में कर देता है।
जी। जी जी जी।
तो सत्ता जब भी अगर जनता के साथ चले तो कोई आगे पीछे नहीं हो सकता। और मैं ये कहता हूं सीधा सा, मैं तो कई बार कह चुका हूं कि मेरी किस्मत, मेरी देश की किस्मत में अजीब सा अजाब है।
ये जो आप सोचते हो ना दलगत, राजनीति रही नहीं सर।
जी।
गणतंत्र दिवस पे इस पवित्र मंच पर बैठे हुए बाबा साहब के चरणारविंदों में बैठ के कह रहा हूं कि मेरे देश की किस्मत में अजीब सा अजाब है और इस देश की तो शायद किस्मत ही खराब है, और भाजपा कांग्रेस में बस इतना सा फर्क है, भाजपा कांग्रेस में बस इतना सा फर्क है, एक का दूल्हा बावड़ा दूसरे की बारात खराब है। ये व्यवस्था रहती है। लेकिन अब बहुत अद्भुत मेरा राजस्थान है, बहुत अद्भुत मेरा राजस्थान है और लोकतंत्र की अद्भुत सी ये पहचान है।
क्या बात है, क्या बात है, जी।
हम सत्ताओं के साथ बंधे हुए नहीं रहते, हम चाहे जब पलट देते हैं, यही हमारा गुणगान है, यही हमारा गुणगान है।
जी, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बहुत।
धन्यवाद NewsIndia, धन्यवाद आप सब लोग। गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
जी हाँ, बहुत अच्छी बात आपने कही कमल मनोहर जी कि इस बार गणतंत्र पर आपको टैंकर के साथ ट्रैक्टर की परेड भी देखने को मिल रही है। जी हाँ, इससे बढ़िया जय जवान जय किसान का कोई उदाहरण आपको किसी देश में देखने को नहीं मिलेगा वाकई। और ये परंपराएं हम खुद स्थापित कर लेते हैं, ये परंपराएं हम खुद अपने हिसाब से बना लेते हैं। इस बार चाहे ट्रैक्टर की रैली चाहे विरोध के कारण भी हो, लेकिन फिर भी बताते हैं कि असल में वो किसान हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जी हाँ, वही किसान जिसके लिए कहा गया है कि धूप है छांव है, जलते तेरे पांव है, धारा के विपरीत बहती तेरी नाव है, जिसने मुझे भूख दी वो मेरा भगवान है, पर जिसने मुझे अन्न दिया वो मेरे देश का किसान है। जी हाँ, समर्पित है इन जवानों को, इन किसानों को हमारा आज का एक कार्यक्रम।
क्या बात है, जिंदाबाद सुनील।
और जी हाँ, आप सभी के साथ हम अब हम इजाजत लेंगे, लेकिन उसी चीज के साथ ये गाना गाते हुए कि हम जिएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए, दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
जय भारत, जय।
वंदे मातरम।